नमस्कार। किसी भी देश को स्ट्रांग बनाने के लिए सबसे पहले उस देश के शिक्षा को स्ट्रांग बनाना पड़ता है, तब जाके आप अपने देश को किसी भी क्षेत्र में स्ट्रांग मजबूत बना सकते हैं, चाहे वह आर्थिक क्षेत्र हो या फिर किसी भी क्षेत्र हो। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षा में बदलाव के ऊपर। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, एंड तक देखें, और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो आइए हम समझते हैं शिक्षा में बदलाव के ऊपर क्या बदलाव किया गया है उसके ऊपर। उससे पहले हम जान लेते हैं शिक्षा के बारे में दो इम्पोर्टेंट बातें, जो कि देश के मौजूदा शिक्षा नीति को 1946 में तैयार किया गया था और उन्नीस सौ बिरानवे में सुधार किया गया था और अब चौंतीस साल बाद मोदी सरकार के नेतृत्व में उसको बदल दिया गया है। मानव संसाधन मंत्रालय को अब शिक्षा मंत्रालय के नाम से जाना जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में ये फैसला लिया गया। नई शिक्षा नीति में प्लस टू के फॉर्मेट को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है। यूनिवर्सिटी और उच्च शिक्षा संस्थानों में प्रवेश के लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा। पाँचवीं तक पढ़ाई के लिए मातृभाषा या स्थानीय भाषा माध्यम होगी। नौवीं से बारहवीं क्लास तक सेमेस्टर में परीक्षा होगी। छठी कक्षा के बाद से वोकेशनल education की शुरुआत होगी। साथ में सभी सरकारी, निजी और उच्च शिक्षण संस्थानों के लिए एक तरह की मान मानक दंड होंगे। साथ में बोर्ड एग्जाम रटने पर नहीं, ज्ञान के इस्तेमाल पर आधारित होगी। ई पाठ्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में विकसित किए जाएंगे। नई शिक्षा नीति के तहत एमफिल कोर्स को ख़त्म कर दिया गया है। एमए के छात्र सीधे पीएचडी कर सकेंगे। तो आइए हम इस पूरी खबर को पढ़ लेते हैं, क्या बदलाव किए गए हैं उसके ऊपर। तो हम चलते हैं उस न्यूज़ आर्टिकल पर। तो देख रहे हैं कि आप जानिए नई शिक्षा पॉलिसी से जुड़ी दस बड़ी बातें छात्रों के लिए काम आएगी ये नई शिक्षा नीति। ये उनतीस जुलाई 2020 की ये खबर है। तो आइए हम इस दस बड़ी बातें को जान लेते हैं, जिसमें मानव संसाधन और विकास मंत्रालय MHRD का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। यह फैसला मोदी कैबिनेट की बैठक के दौरान लिया गया है। इस बैठक के दौरान मोदी सरकार ने नई शिक्षा नीति को भी मंजूरी दे दी है। शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को तैयार करने के लिए विश्व की सबसे बड़ी परामर्श प्रक्रिया थी। उन्होंने उन्होंने कहा कि मैं देश के 1000 से अधिक विश्वविद्यालय, 1 करोड़ से अधिक शिक्षकों और 33 करोड़ छात्र छात्राओं को शुभकामनाएँ देता हूँ। आगे घोषणा के दौरान केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता आज कैबिनेट की बैठक में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को मंजूरी दी है, दी गई है। आपको बता दें कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लेकर पहले परामर्श प्रक्रिया चलाई गई थी, जो कि 26 जनवरी 2019 से 31 अक्टूबर 2019 तक चली थी। शाम चार बजे पत्र सूचना कार्यालय द्वारा आयोजित ब्रीफिंग कार्यालय में मंत्रियों के अलावा मानव संसाधन विकास मंत्रालय के सचिव और अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। इस ब्रीफिंग में कई बिंदुओं पर चर्चा की गई जो नई शिक्षा नीति के लिए भविष्य की भविष्य में अपनाई जाएगी। आइए जानें उस प्रमुख बिंदुओं के बारे में जो भविष्य के छात्रों के लिए काफ़ी काम आने वाली है। तो ये दस इम्पोर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, उसके बारे में जान लेते हैं। उच्च शिक्षा संस्थानों में प्रवेश के लिए होगा कॉमन एंट्रेंस एग्जाम, मतलब यूनिवर्सिटी एग्जाम और उच्च शिक्षा के लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम देने पड़ेंगे। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में राष्ट्र राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा उच्च शिक्षा संस्थान में प्रवेश के लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम का ऑफर दिया गया जाएगा। साथ में यह संस्थान के लिए अनिवार्य नहीं होगा। आगे दूसरा नंबर पॉइंट, मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम की मिलेगी सुविधा, बिना एमफिल के बिना एमफिल के सीधा पीएचडी कर सकते हैं। मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में पहले साल के बाद सर्टिफिकेट, दूसरे साल के बाद डिप्लोमा और तीसरे चार साल बाद डिग्री दी जाएगी। चार साल का डिग्री प्रोग्राम, फिर एमए और उसके बाद बिना एमफिल के सीधा पीएचडी कर सकेंगे, कर सकते हैं छात्र। आगे तीसरा नंबर पॉइंट, बोर्ड परीक्षा पैटर्न में होगा बदलाव। आइए बोर्ड परीक्षा के बारे में जान लेते हैं। नई शिक्षा नीति के अंतर्गत बोर्ड परीक्षाओं को आसान बनाने के लिए प्रावधान बनाए जाएँगे। बोर्ड्स परीक्षाओं को लेकर छात्र के साथ साथ माता पिता भी बहुत तनाव में रहते थे, जिसे कम करने की बात कही गई है। एनईपी के अनुसार ग्रेड 10 और 12 के लिए बोर्ड परीक्षाएँ जारी जारी रखी जाएगी। बोर्ड परीक्षा को आसान बनाना बनाया जाएगा क्योंकि वे कोचिंग या याद करने के बजाय मुख्य रूप से मुख्य क्षमताओं, दक्षताओं का परीक्षण करेंगे। एनपी ने बताया कि एनसीईआरटी द्वारा SCERTCS board of assessment और PARAKH प्रस्तावित नए राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र आदि के साथ दिशा निर्देश तैयार किए जाएंगे। ये सब बोर्ड्स का, ये बोर्ड्स का नाम है। जैसे आप देख रहे हैं कि सीबीएसई हो गया, फिर एनसीईआरटी हो गया, इसी तरह से PARAKH ये एक मतलब इस संस्था का नाम है। इसके बाद आप फोर नंबर पॉइंट, शिक्षकों के लिए पेशेवर मानक लागू किया जाएगा। आइए इसके लिए क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये बहुत ही लंबी हो जाएगी, तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं लग रहा है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। आगे बात कर लेते हैं पाँच नंबर, जिसमें संस्कृत और अन्य क्षेत्रीय भाषाओं पर दिया जाएगा जोर, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट है इसके बारे में हम बात बात कर लेते हैं। जैसे छः नंबर, व्यावसायिक शिक्षाओं को नई शिक्षा नीति के दायरे में लाया जाएगा, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। सेवन नंबर पॉइंट, डीजी जीडीपी का छः परसेंट हिस्सा शिक्षा के क्षेत्र में लगाया जाएगा, ये इम्पोर्टेंट हुआ, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आठ नंबर भी आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद नौ नंबर इम्पोर्टेंट है, इसको पढ़ना जरूरी है। स्कूल से लेकर कॉलेज तक five plus three plus three plus four pattern पर होगी पढ़ाई, इसको अच्छे से समझना पड़ेगा। नई शिक्षा नीति में सरकार ने छात्र छात्रों के लिए नया पाठ्यक्रम तैयार करने का भी प्रस्ताव रखा है। इसके लिए तीन से अठारह साल के छात्रों के लिए five plus three plus three plus four का डिजाइन तय किया गया है। इसके तहत छात्रों की शुरुआती स्टेज की पढ़ाई के लिए पाँच साल का प्रोग्राम तय किया गया है। इसमें तीन साल प्री प्राइमरी और क्लास एक और दो को जोड़ा गया है। इसके बाद क्लास तीन और चार और पाँच को अगले स्टेज में रखा गया है। इसके अलावा क्लास छः, सात और आठ को तीन साल के प्रोग्राम में बांटा गया है। आखिरी क्लास नौ, दस, ग्यारह, बारह को हाई स्टेज में रखा गया है। आगे दस नंबर पॉइंट को भी आप पढ़ लीजिएगा। तो ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अहम खबर है। जो स्टूडेंट्स अभी पढ़ाई शुरू करना चाहते हैं उनके लिए ख़ास तौर पर बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आया तो और भी स्टूडेंट के साथ शेयर करें। तो इस वीडियो में इतना है।